दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI daily job update पर। दोस्तों जैसे आप लोगों को पता है, मैंने मारुति सुजुकी का कल वीडियो डाला था, TW के लिए थी वो भर्ती, अभी TW की भर्ती चल रही है। इसके बाद सवाल उठ रहे हैं, काफ़ी सारे कमेंट, काफ़ी सारे मैसेजेस। एक तो मैंने इंस्टाग्राम आईडी जो अपना दे दिया है, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मैसेज आ रहे हैं कि सर इसका FTE भर्ती कब होगा, हमने लास्ट अपडेट किया था, लास्ट टाइम हमने फॉर्म को भरा था, उसका अब तक नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो जो लास्ट टाइम भरा था ना, उसका तो अभी भर्ती रोक दिया गया है कम्प्लीटली, और कुछ छात्रों की ज्वाइनिंग चल रही है जिनके पास कॉल्स और मैसेज आ रहे हैं, वो चले जाइएगा। और जिनको लग रहा है कि हमने फॉर्म को भरा था लेकिन अब तक कुछ हुआ नहीं है, तो वो एक काम कीजिएगा, एक बार ये जो फॉर्म है जो कि मैंने कल वीडियो डाला है, नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हैं चैनल पर, उस पर एक बार अप्लाई करके देख लीजिएगा, क्योंकि ये अलग वेंडर का है और यहाँ पर हो सकता है आप लोगों का फॉर्म अप्लाई हो जाए और यहाँ से जल्दी आपको बुला लिया जाए। अगर आप लोगों का ये सेम वेंडर होगा, इनका हो गई होगी बात, आप लोगों ने पहले भी इसी वेंडर के लिए अप्लाई किया हुआ होगा, तो आप लोगों का ऑलरेडी एग्जिट बता दिया जाएगा, ठीक है, यहाँ तक बात हो जाती है। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों कि जो भर्ती FTE या CW की कब आने वाली है। तो FTE जो होती है वो फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के लिए भर्ती होती है, जो कि लगभग तीन साल की होती है, आप लोगों की कंप्लीट तीन साल होती है। उसके लिए दोस्तों दो बार भर्ती निकल चुकी है मारुति सुजुकी की तरफ से। दोनों भर्तियों में बच्चे गए, उनका अभी चल रहा है। दो बैच में लिए थे उन्होंने, करीब दो सौ ढाई सौ बच्चे लिए होंगे आई थिंक, तो आ, उनका अभी चल रहा है। उसके बाद से अब तक कोई वैकेंसी नहीं आई है। FTE भर्ती तब कंपनी करती है जब प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगता है या फिर उनको ज़्यादा छात्रों की आवश्यकता होती है, और कंपनी कई बार परेशान हो जाती है क्योंकि सात सात महीने में TW के लिए रिन्यू करने पड़ते हैं, वापस से हटाओ, फिर वापस से कैंपस कैंपस कंपनी करवाती नहीं है, तो सब छात्रों को बुलाना, फिर उनका DV कराना, मेडिकल करवाना, साथ ही आजकल RTPCR टेस्ट होने लगा है मारुति में, तो ये काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसेस हो जाता है, वो भी हर सात महीने में या छः महीने में। तो इससे बढ़िया है कि कंपनी FTE ले। हमारा भी कहना यही है कि कंपनी FTE भर्ती कराए, जिससे तीन साल तो कम से कम छात्रों को भी कंटिन्यू जॉब मिले, उनको भी अच्छा एक्सपीरियंस वहाँ से मिले, और कंपनी को भी बार बार एम्प्लॉय चेंज करने की या इस तरह से तरह तरह के खर्चे जो कंपनी भी करती हैं उन सब की ज़रूरत ना पड़े। तो भर्ती जो है FTE की भर्ती जल्दी आ जाएगी। वैसे तो जब तक लगता है कि अप्रैल के बाद तक आई थिंक आ जाए, अगली जो भर्ती हो हो सकता है FTE हो और या फिर CW हो। CW भी अच्छा ही रहता है, लेकिन TW तो सात महीने के लिए होता है। हालांकि पेमेंट अच्छा मिल रहा है आप लोगों को, इसमें पेमेंट आपको आ, करीब मिल जाता है पच्चीस छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये लगभग, बट वही है कि छः महीने सात महीने बाद आपको वापस से रिन्यू कर दिया जाता है। तो जल्दी भर्ती आ जाएगी। उसके लिए आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे भी इसके बारे में जानकारी तो है नहीं कि आ, कब आप इसके लिए अप्लाई करेंगे या FT की भर्ती कब आएगी। तो अगली जो वैकेंसी होगी आई थिंक वो ज़रूर CW FT की होगी, लेकिन फिलहाल जो भर्ती चल रही है वो ओनली TW के लिए है। आप लोगों को अप्लाई करना है TW के लिए।
और एज लिमिट इसकी 18 साल से 26 साल के बीच रखी है। इसके अलावा मारुति सुजुकी के अलावा आप लोगों को तीन से चार कैंपस प्लेसमेंट गवर्नमेंट कॉलेज के मिल रहे हैं, डेली में डाल रहा हूं। आप लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है उस पर, नो डाउट। बट कई बार क्या होता है, नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता है सब छात्रों तक, तो आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है उस वीडियो को आगे शेयर करना और सब छात्रों तक पहुँचाना। तो आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए कैंपस प्लेसमेंट के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you, take care, जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, अगर आप लोग आईटीआई पास हैं तो आपको सौ परसेंट जॉब यहाँ से मिल जाएगी। बाय बाय दोस्तों, लव you, take care, जय हिंद जय भारत।